Hello friends, welcome to EduHubonlineclasses। मैं हूं जयंत। तो दोस्तों, आज मैं आपसे वीडियो एग्ज़ाम के बारे में डिस्कस करने वाला हूं। आज आपको मैं फाइनली इसमें बता दूंगा कि, अ, आपकी आंसर की जो है वो कब तक आ जाएगी, आपका प्री का जो रिज़ल्ट है वो कब तक आ जाएगा, मेंस का एग्ज़ाम आपका कब तक कंडक्ट करवाया जाएगा। ठीक है, तो बात करते हैं आंसर की। तो आंसर की दोस्तों आपका बहुत ही जल्द जारी किया जाने वाला है। 10 जनवरी से पहले पहले आपकी आंसर की जो है जारी कर दी जाएगी। इसका सबसे बड़ा रीज़न ये है क्योंकि मेंस के लिए पहले ही बता दिया गया है आपका फैब के अंदर मेंस का एग्ज़ाम कंडक्ट करवाया जाएगा। लेकिन इस बात को भी आप मान लो, आपके रिजल्ट आने के कम से कम 20 से 25 दिन का ज़रूर आपको टाइम दिया जाएगा। आपको जब भी रिजल्ट आपका आएगा उसके बाद मेंस के लिए आपको 20 से 25 दिन का टाइम 100% दिया जाएगा। तो जो आपकी आंसर की की मैं बात करता हूँ वो 10 जनवरी से पहले यानी कि 7-8 तारीख तक ही आपकी आंसर की जो है वो बोर्ड के द्वारा जारी कर दी जाएगी। उसके बाद पंद्रह से बीस, पंद्रह से बीस जनवरी के अंदर अंदर, पंद्रह से बीस जनवरी के अंदर अंदर आपका जो रिजल्ट है, ठीक है, वो जारी कर दिया जाएगा। प्री, प्री का जो रिजल्ट है वो आपका 15 से 20 जनवरी को जारी हो जाएगा। उसके ठीक एक महीने बाद फैब के अंदर आपका एग्ज़ाम होगा। तो आप एग्ज़ाम मान के चलो आपका जो एग्ज़ाम है मेंस का एग्ज़ाम वो ऑलमोस्ट 20 फरवरी से लेकर 28 फरवरी के बीच में ही कंडक्ट करवाया जाएगा। आपका जो मेंस एग्ज़ाम है वो 20 से 28 फरवरी के अंदर कंडक्ट करवाया जाएगा। आपका मेंस एग्ज़ाम एक ही दिन में कंडक्ट होगा, इस बात को भी समझ लीजिए। क्योंकि अब बात करते हैं कि कितने कैंडिडेट को पास किया जाएगा, तो उस पर भी मैं बात कर लेता हूं आपके साथ कि प्री के अंदर कितने कैंडिडेट को पास किया जाएगा। तो दोस्तों देखो, 40% वाला तो इसमें रखा नहीं है, बोर्ड की तरफ से ये कोई अपडेट आया नहीं है। फिर बात करते हैं 15 गुना, तो 15 गुना का भी कोई अपडेट आया नहीं है। तो ऑलमोस्ट आप मान के चलो 1 लाख स्टूडेंट जो है उनको पास किया जाएगा और 1 लाख स्टूडेंट का ही केवल मेंस एग्जाम जो है कंडक्ट करवाया जाता है। ये भी तब पॉसिबल है अगर आपकी पोस्ट 1500 पोस्ट जो बढ़ाने की बात चल रही है वो बढ़ जाए। अगर आपकी 1500 पोस्ट नहीं बढ़ती है तो 60,000 कैंडिडेट को, तो कितने 60,000 कैंडिडेट को प्री के अंदर क्लियर किया जाएगा। तो ये बात भी आपको एकदम क्लियरली समझ में आ गई। तो आपको जो है साठ हज़ार और अदरवाइज अगर आपकी पोस्ट बढ़ जाती है तो आपको एक लाख कैंडिडेट को प्री के अंदर क्लियर किया जाएगा और आपका मेंस के लिए एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा फ्रेंड्स, ठीक है। कट ऑफ के बारे में मैंने आपको बता ही दिया था कि कट ऑफ इसकी ज़्यादा हाई नहीं जाएगी, कम ही कट ऑफ रहने वाली है। तो इसकी जो कट ऑफ है मैंने आपको कहा था safe score आपका जो है 50 से लेकर 55 तक आपका safe score आप मान सकते हो। जनरल की बात करता हूं तो 50 से 55 आपका safe score है और जिस भी किसी के 38 प्लस है एस सी एस टी में आ रहे हैं तो उनको जो है आपकी, अ, इसकी तैयारी कर लेनी चाहिए। किसकी? मेंस की तैयारी कर लेनी चाहिए, ठीक है। तो क्लियर है दोस्तों, आपके अगर अभी भी कोई डाउट अगर बचते हैं वीडियो एग्जाम से रिलेटेड तो आप ज़रूर मुझे शेयर कीजिएगा, मैं आपके सारे डाउट्स के ऊपर, अ, जो है, अ, वीडियो बना के आपको प्रोवाइड करा दूंगा। Thank you friend, have a nice day, bye bye.